स्वागत है आप सबका you crypto परिवार में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले आइस डिसेंट्रलाइज्ड फ्यूचर के बारे में, आखिरी डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में। इनका एक आर्टिकल आ गया है, कल हमें सारे टोकन्स मिलने वाले हैं या नहीं, कितना परसेंट कट होने वाला है, वेस्टिंग शेड्यूल होने वाला है, अलोकेशन क्या है, कितना बचने वाला है, कितना मिलने वाला है, बेचना है, रखना है, जो भी क्वेश्चंस है सारे क्वेश्चंस के आंसर आज की वीडियो सेशन में हमको मिल जाएंगे। उसके बाद में हम बात करने वाले omega के बारे में। जिन लोगों ने omega में काम किया है, अभी फाइनल क्लेमिंग का टाइम आ गया है। अगर आपने आपके कॉइन्स क्लेम नहीं किए हैं तो उन्होंने डेडलाइन दे दी है। तारीख क्या है आज की वीडियो सेशन में आपको पता चल जाएगी। उसके बाद में हम बात करेंगे बिटकॉइन फ्यूचर के बारे में। बिटकॉइन फ्यूचर 8 मार्च को लिस्ट हो रहा है, किसी एक्सचेंज पर लिस्ट हो रहा है, लेकिन अभी उसमें पंप नजर आ रहा है। तो ये पंप है क्या, ये पंप होने से हमारा फायदा होगा, नुकसान होगा, उस वक्त हमें क्या एक्ट करना है, उस पर आज की वीडियो सेशन में हम चर्चा कर लेंगे। स्वागत है आप सबका आपका चैनल you crypto, crypto की दुनिया, फ्री माइनिंग की दुनिया। जो लोग चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पुराने followers bell icon all set पे दबा दीजिए। दोस्तों देखो, अभी सुबह सुबह मैंने एक वीडियो बना दी थी FINE TURTLE नाम का, बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है दोस्तों। तो इसमें हमें ज्वाइन करना है, वेट लिस्ट है, व्हाइट लिस्ट होने वाला है, आपका अकाउंट व्हाइट लिस्ट होने वाला है और आपको NFT भी मिलने के चांसेस है। बहुत फास्ट ग्रोइंग है दोस्तों, तो कोई भी इस वीडियो को मिस नहीं करेगा। सिंपल है, पर्सोना की जैसे है, आपको सिर्फ ट्विटर के टास्क करने पड़ते, फॉलो करना पड़ता है और रिट्वीट करना पड़ता है। सिंपल टास्क है, तो कंप्लीट कर लेना दोस्तों, क्योंकि बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म है, फास्ट ग्रोइंग है, मार्केट में बहुत हाइप है। 3 दिन में 25K followers इनके हो चुके हैं। तो वीडियो ठीक से देख लेना, इसमें ज्वाइनिंग कर लेना। You crypto family से कोई भी ये वाला प्लेटफॉर्म मिस नहीं करने वाला है दोस्तों। उसके बाद में मैंने बात की थी WEN exchange के बारे में, इसका भी बहुत बढ़िया है दोस्तों। कल ही हमने वीडियो बना दी थी, अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो तुरंत ज्वाइन कर लीजिए। बहुत फास्ट ग्रोइंग है ये भी, और अभी फिलहाल ट्रेंडिंग चल रहा है, ट्विटर पे ट्रेंडिंग चल रहा है और बहुत जल्दी अप्रैल एंड तक हमें NFT मिलने के चांसेस है इसमें। उसके बाद में दोस्तों बात करते हैं बिटकॉइन फ्यूचर के बारे में। बिटकॉइन फ्यूचर में हमने पार्टिसिपेट किया था, हमें बिटकॉइन एफ का कॉइन मिला है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर एक ट्वीट आ गई है, जैसे उन्होंने बता दिया है कि अभी ये लिस्टिंग होने वाला है। कहाँ लिस्टिंग वाला है, होने वाला है, सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर लिस्टिंग होने वाला है। तो यहाँ पर पंप नजर आ रहा है, कल भी पंप नजर आया था, अभी भी पंप नजर आ रहा है, दोनों जगह पे पंप नजर आ रहा है। आप BTCF का भी देखते हैं तो $1 के आसपास इसका रेट था, अभी इसका रेट 2.66 तक चला गया। कितना बड़ा पंप है देखो, वन डे में आ गया ये पंप। उसके बाद में उन्होंने बिटकॉइन एफ के बारे में भी ट्वीट डाल दिया है। यहाँ पर बिटकॉइन एफ में भी बहुत सारा पंप नजर आ रहा है। इसकी रेट कितना था पहले, 0.110 थे दोस्तों, कितना था, 0.110 थे, इतना कम रेट था। अभी 2 दिन में इसने 2 जीरो किल कर दिए और अभी का रेट आप देख सकते हो 0.90 से। तो बहुत अच्छा पंप इसमें नजर आ रहा है दोस्तों। तो अभी लिस्टिंग के वक्त शायद और भी पंप कर जाए। और इसमें देखो ध्यान रखना, इसमें मैंने बता दिया इसका यूज केस अच्छा है, यूटिलिटीज अच्छा है, इसमें होल्ड करना कभी भी मुनासिब अच्छा रहने वाला है बिटकॉइन फ्यूचर में। लेकिन अभी ये जो पंप नजर आ रहा है, क्या ये सच में पंप है?
क्योंकि होता है कभी कभी ऐसा होता है, ये लोग मैनिपुलेट करके भी पंप दिखा देते हैं दोस्तों, ताकि हम लोग बेचे, खरीदे या कुछ ना कुछ कर ले। तो शांति रखना, इत्मीनान रखना, उसको पहले लिस्ट होने दो। अभी लिस्ट कहां पर हो रहा है? एसबिट पे हो रहा है, और अच्छी एक्सचेंज पे लिस्ट होने दीजिए, हम लोग वेट करेंगे, कुछ जल्दी नहीं है। पहले डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज पर लिस्ट हुआ था, अभी सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर एसबिट नाम के एक्सचेंज पे लिस्ट हो रहा है, और किसी एक्सचेंज पे लिस्ट होने दीजिए, तब तक होल्ड करेंगे। 2 0 किल करता है, 3 0 किल करता है, किसी बड़े एक्सचेंज पे आता है तो और 4-5 0 भी किल कर जाएगा। हमारे पास कॉइन्स तो बहुत है, अगर अच्छा फायदा लेना है तो इसमें होल्ड करना कभी भी अच्छा ही रहेगा दोस्तों। उसके बाद में बात करते हैं omega के बारे में। जो लोग omega में माइनिंग करें उनको बता देता हूँ, उन्होंने एक ट्वीट डाल दिया है, अगर आपने आपके कॉइन्स अभी तक क्लेम नहीं किए हैं तो तुरंत कर लीजिए। Deadline to claim on the claim website. Important update regarding the unclaimed coins. Unclaimed coins है ना जो किए ने, उसका ये अपडेट है, उसके बारे में बता दिया है। As we approach the deadline it's crucial to ensure everyone has a chance to claim their rightful tokens. आपके टोकन्स क्लेम कर लीजिए। कब तक क्लेम करना है आपको? डेडलाइन दिया उन्होंने 1 जून 2024 तक आपको क्लेम करना है। After June 1 the claim page will be close. Page close हो जाने वाला है। अभी जो आप क्लेम कर रहे हैं ना, ये पेज बंद होने वाला है, तो 1 जून के पहले आप ये क्लेम कर लेना दोस्तों, नहीं तो आपके कॉइन्स आप कभी भी हासिल नहीं कर पाओगे। उसके बाद में कौन कौन क्लेम के लिए एलिजिबल है वो बता दिया है। जिन्होंने सेल में पार्टिसिपेट किया था वो लोग है, जिनकी केवाईसी हो चुकी है वो एलिजिबल है। तो जिनकी केवाईसी हो चुकी है, जिनके पास है टोकन्स, 1 जून तक आपके पास टाइम है, 1 जून को आप ये सारे कॉइन्स क्लेम कर लेना दोस्तों। उसके बाद में हम बात करते हैं अभी आइस डिसेंट्रलाइज्ड फ्यूचर के बारे में। डिस्ट्रीब्यूशन टाइम आ गया है दोस्तों, डिस्ट्रीब्यूशन टाइम बहुत करीब आ गया है। उन्होंने एक आर्टिकल डाल दिया है, तो डिस्ट्रीब्यूशन कब होगा क्या होगा आर्टिकल में सब कुछ लिख दिया है। तो आर्टिकल में क्या लिखा है हम लोग देख लेते हैं। As we approach the final distribution milestone 28 February, मतलब परसों अभी डिस्ट्रीब्यूशन होने वाला है। This distribution represents the accumulation of phase 1 of ICE project. तो आइस प्रोजेक्ट का फेज 1 खत्म हो रहा है यहाँ पर, अभी हमारी जर्नी फेज 1 की खत्म हो रहा है। उसके आगे उन्होंने क्या बोल दिया है, the distribution will commence. कब चालू होने वाला है? 8 AM UTC time February 28, मतलब 8 AM UTC time को यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन चालू होने वाला है। एलिजिबल यूजर्स, जो एलिजिबल यूजर्स है डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, are those who have completed KYC process. KYC process हमने कंप्लीट कर ली है, फेस वेरिफिकेशन जो होता है ना वो हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए। वो लोग जिन्होंने क्विज पास कर लिए वो लोग, and those who have set their BNB smart chain addresses, जिन लोगों ने BNB का स्मार्ट चेन एड्रेस डाल दिया है, इन लोगों को डिस्ट्रीब्यूशन मिलने वाला है। आगे उन्होंने क्या कह दिया है वो पार्ट हम लोग पढ़ लेते हैं। तो आपको कौन से कौन से कॉइन्स मिलने वाले, you will receive ICE coins equivalent to available balance. जो बैलेंस आपने दिख रहा है वो, तो वो बैलेंस में क्या क्या है, which includes both mined coins and those earned from the referrals. तो आपने जो कॉइन माइन किए वो भी आप विड्रॉल कर पाएंगे, आपके रेफरल्स ने जो कॉइन माइन किए हैं वो भी आप विड्रॉल कर पाएंगे। और उसके आगे की बात जो हमारे मन में थी 30% का क्या कट होने वाली है या नहीं, इसके बारे में उन्होंने बात नहीं की थी, लेकिन आज उन्होंने बात कर दी है। Notably 30% of this distribution will be allocated to the mainnet reward pools. तो ये 30% कट होने वाले हैं गारंटेड। समझ गए? तो आपके पास 1000 कॉइन्स है तो आपको 700 कॉइन मिलेंगे, आपके पास 10,000 कॉइन्स है तो आपको सिर्फ 7,000 कॉइन्स मिलने वाले हैं दोस्तों, बाकी आपके कट हो जाएंगे। उसके आगे उन्होंने क्या बता दिया वो पार्ट देख लेते हैं। For users who fulfill the KYC quiz requirements but have neglected to add their BNB chain addresses before the distribution deadline, मतलब कल तक अगर आपने KYC कर ली है, क्विज कर ली है, लेकिन BNB address नहीं डाला है, आपने अगर BNB address नहीं डाला है कब तक, डेडलाइन मतलब 28 तारीख तक आपने नहीं डाला है, तो their coins will be allocated to mainnet rewards pool. तो आपके कॉइन्स भी मेननेट रिवॉर्ड पूल में चले जाएंगे। समझ गए दोस्तों पूरी बात? तो आपको ये तीनों पार्ट्स कर लेना है। क्विज का टाइम तो खत्म हो गया, वेरिफिकेशन आ जाता है तो कर लेना, और BNB का एड्रेस डालना बहुत जरूरी है, नहीं तो आपके कॉइन्स भी गायब हो जाएंगे, चले जाएंगे। तो उसके बाद में ये वाला जो पार्ट है इंपॉर्टेंट नहीं है, जो पार्ट इंपॉर्टेंट है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। To ensure the integrity and security of distribution, तो जो डिस्ट्रीब्यूशन होने वाला है उसकी इंटीग्रिटी और सिक्योरिटी अच्छे रखने के लिए उन्होंने किसी को तो दे दिया है, डिस्ट्रीब्यूशन का सब काम दे दिया है। किसको दे दिया है? We will leverage the UNCX network for locking, vesting period, allocation, जो कुछ भी करना है, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन करना है, मेननेट वाले को देना है, एलोकेशन पूल्स करना है, ये सब काम उनको दे दिया है, वो लोग सब काम अच्छे से करेंगे। तो अभी ये गारंटेड है, डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में उन्होंने सब कुछ बता दिया है। तो 28 फरवरी को 8 बजे सुबह UTC time को डिस्ट्रीब्यूशन होने वाला है। जो इसमें कहा है उसके बारे में मैं बात कर लेता हूं। इसमें उन्होंने कहा है कि जो कॉइन्स आपने माइन किए हैं और जो आपके रेफरल्स ने कॉइन माइन किए, ये सारे कॉइन्स आपको मिलने वाले हैं यहां पर। अभी इसके आगे कल को ये लोग कुछ चेंज कर देते, कुछ बोल देते, क्योंकि मालूम है आइस अनप्रेडिक्टेबल है, अनसर्टेन है, फिर बोल देंगे कि हम 10 महीने का कर रहे हैं, हम वेस्टिंग शेड्यूल कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, तो उसके बारे में मालूम नहीं। लेकिन अभी एट प्रेजेंट इन्होंने कह दिया है कि टोटल डिस्ट्रीब्यूशन होने वाला है, फेज 1 में हमारे सारे कॉइन्स हमको मिल जाने वाले हैं। तो दोस्तों ये थी टोटल जानकारी आइस डिसेंट्रलाइज्ड फ्यूचर के बारे में। अभी तक आपने BNB address add नहीं किया है तो आज ही एड्रेस ऐड कर दीजिए, आपके पास आज और कल का दिन है। और माइनिंग का बटन दबाते रहना, 24 आवर्स में एक बार आकर माइनिंग का बटन दबाते रहना, क्योंकि 2 दिन के बाद मतलब 48 आवर्स के बाद शायद आइस के सारे टोकन्स हमारे अकाउंट में आ जाएंगे। अभी इसको सेल करना है, रखना है, क्या है, इसके बारे में हम कल बात कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। अगर आपको मेरा टेलीग्राम चैनल, उसके साथ मेरा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना है या मुझे ट्विटर पे फॉलो करना है तो इन सब की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यहीं पे विदा लेता हूं, कल फिर मिलेंगे। Bye bye friend, see you.